Hello friends, welcome back to my channel Lata Ki library. आज मैं आपके साथ बहुत ही खूबसूरत पैटर्न शेयर करने जा रही हूँ। इस पैटर्न को आप ladies sweater, girls sweater, baby sweater, gents sweater, cap आदि में अप्लाई कर सकते हैं। बनके बहुत ही खूबसूरत हमारा ये पैटर्न आ जाता है और फ्रंट साइड से हमारा ये पैटर्न बनना स्टार्ट होता है। इस पैटर्न को बनाने के लिए हमने थ्री के मल्टीपल में फंदे डालने हैं, प्लस हमने वन फंदा एक्स्ट्रा डालना है। दस नंबर की सिलाई में हमने इस पैटर्न को बना लेना है। सबसे पहले हम अपने प्रोजेक्ट के हिसाब से फंदे डालेंगे, फिर कोई सा भी बॉर्डर पैटर्न बना के कंप्लीट करेंगे। बॉर्डर पैटर्न कंप्लीट होने के बाद हमारा ये पैटर्न बनना स्टार्ट होता है। अब हम अपना पैटर्न बनाना स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, बॉर्डर कंप्लीट होने के बाद फ्रंट साइड से देखिए पैटर्न की फर्स्ट रो। फर्स्ट रो में देखिए पहला फंदा उतार लेंगे। पहला फंदा उतारने के बाद धागा अपनी साइड करेंगे, दो फंदे उल्टे बुनेंगे, एक दो, फिर धागा पीछे कर लेंगे, एक फंदा सीधा बुनेंगे और डबल रोल करके बुनेंगे। तो देखिए एक, ये दो, इस तरीके से। अब नेक्स्ट हमने यही प्रोसेस रिपीट करना है। धागा अपनी साइड, दो फंदे उल्टे बुनेंगे, एक फंदा डबल रोल करके बुनेंगे और सीधा बुनेंगे इस तरीके से। फिर धागा अपनी साइड, नेक्स्ट हमने सेम प्रोसेस रिपीट करना है। दो फंदे उल्टे, एक फंदा सीधा बुनेंगे और डबल रोल करके बुनेंगे इस तरीके से। फिर धागा अपनी साइड, दो फंदे उल्टे बुनेंगे, फिर धागा पीछे। अब लास्ट में देखिए, फिर नेक्स्ट देखिए, एक फंदा सीधा बुनेंगे और डबल रोल करके बुनेंगे, फिर धागा अपनी साइड। अब लास्ट में हमने दो फंदे उल्टे और एक फंदा सीधा बुन लेना है। तो देखिए ये फ्रंट साइड से पैटर्न की फर्स्ट रो कंप्लीट हो गई। रॉन्ग साइड से देखिए सेकंड रो, पहला फंदा उतारेंगे, फिर धागा पीछे कर लेंगे, दो फंदे सीधे, एक दो। फ्रंट साइड से जो फंदे उल्टे आए हैं बैक साइड से सीधे आएंगे। धागा अपनी साइड करेंगे। अब देखिए फ्रंट साइड की तरफ से देखिए जो फंदा हमने सीधा बुना है, डबल रोल करके बुना है, इसको हम बिना बुने उतारेंगे। तो देखिए इस तरीके से सिलाई डालेंगे, ऐसे जैसे सीधे फंदे में डालते हैं, और इस फंदे को सिंगल कर लेंगे। अब इसको हमने बिना बुने ही उतार लेना है। फिर धागा पीछे करेंगे, दो फंदे सीधे बुनेंगे, फिर धागा अपनी साइड। अब नेक्स्ट फंदा हम सिंगल करेंगे और इस तरीके से देखिए इस तरीके से सिलाई डालेंगे जैसे हम सीधा फंदा बुनते हैं, और इस फंदे को बिना बुने ही उतार लेंगे। फिर धागा पीछे, दो फंदे सीधे।
फिर धागा अपनी साइड, एक फंदा हमने ये बिना बुने ही उतार लेना है। फिर धागा पीछे, दो फंदे सीधे, फिर धागा अपनी साइड, एक फंदा हम बिना बुने ही उतार लेंगे। फिर धागा पीछे करेंगे, दो फंदे सीधे, लास्ट का फंदा उल्टा। तो देखिए ये बैक साइड से हमारी पैटर्न की सेकंड रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए थर्ड रो, पहला फंदा उतारेंगे, धागा अपनी साइड, दो फंदे उल्टे, सीधे फंदे को हम सीधा बुनेंगे इस तरीके से देखिए। फिर धागा अपनी साइड, दो फंदे उल्टे, फिर देखिए सीधे फंदे को हम सीधा बुनेंगे। अब नेक्स्ट देखिए फिर दो फंदे उल्टे आ जाएंगे, एक फंदा सीधा आ जाएगा, फिर दो फंदे उल्टे, फिर एक फंदा सीधा, धागा अपनी साइड, लास्ट में दो फंदे उल्टे और लास्ट का फंदा सीधा। तो देखिए ये हमारी थर्ड रो कंप्लीट हो गई। रॉन्ग साइड से देखिए फोर्थ रो, पहला फंदा उतारेंगे, धागा पीछे कर लेंगे। अब देखिए नेक्स्ट हमने दो फंदे सीधे बुनने, एक फंदा उल्टा। अब नेक्स्ट हम सेम प्रोसेस रिपीट करेंगे, दो फंदे सीधे बुन लेंगे, फिर एक फंदा उल्टा बुनेंगे, फिर दो फंदे सीधे, फिर एक फंदा उल्टा, फिर दो फंदे सीधे, एक फंदा उल्टा, फिर धागा पीछे, दो फंदे सीधे, एक फंदा उल्टा। ये देखिए ये फोर्थ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फिफ्थ रो, अब फिफ्थ रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे, धागा अपनी साइड, दो फंदे उल्टे, धागा पीछे करेंगे। अब नेक्स्ट देखिए जो सीधा फंदा है इसमें देखिए फर्स्ट होल छोड़ेंगे और ऐसे सेकंड होल में, सेकंड होल में हम सिलाई डालेंगे और एक फंदा इस तरीके से बनाएंगे। अब इस फंदे को हम ऐसे लेफ्ट नीडल में शिफ्ट करेंगे। तो देखिए ये जो फंदा हमने लेफ्ट नीडल में शिफ्ट किया ये वाला, और देखिए जो पहले से ही लेफ्ट नीडल में, इन दोनों फंदों को एक साथ बुनेंगे, दो का एक करेंगे इस तरीके से देखिए। फिर धागा अपनी साइड, नेक्स्ट हम सेम प्रोसेस रिपीट करेंगे, दो फंदे उल्टे। अब देखिए जो नेक्स्ट सीधा फंदा है इसमें देखिए फर्स्ट होल छोड़ेंगे और सेकंड होल में हम सिलाई डालेंगे, एक फंदा बनाएंगे। अब इस फंदे को और इस फंदे को दोनों को एक साथ बुनना है, तो इस फंदे को इस तरीके से लेफ्ट नीडल में शिफ्ट करेंगे और इन दोनों को एक साथ बुनेंगे, दो का एक करेंगे। फिर धागा अपनी साइड, दो फंदे उल्टे।
अब सीधे फंदे में पैटर्न आएगा, फर्स्ट होल छोड़ेंगे, सेकंड होल में हम सिलाई डालेंगे, एक फंदा बनाएंगे, इस फंदे को लेफ्ट नीडल में शिफ्ट करेंगे, फिर इन दोनों को एक साथ बुनेंगे, दो का एक करेंगे, धागा अपनी साइड, दो फंदे उल्टे, सीधे फंदे में पैटर्न आएगा, फर्स्ट होल छोड़ेंगे, सेकंड होल में सिलाई डालेंगे और एक फंदा बनाएंगे। इस फंदे को लेफ्ट नीडल में शिफ्ट करेंगे, फिर दो का एक करेंगे, फिर लास्ट में हमारे दो फंदे उल्टे और एक फंदा सीधा आ जाएगा। तो देखिए ये फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की फिफ्थ रो कंप्लीट हो गई। रॉन्ग साइड से देखिए सिक्स रो। अब सिक्स रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे, धागा पीछे, एक फंदा सीधा, धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा। ये देखिए जो दो फंदे हमारे फ्रंट साइड से उल्टे थे, इनमें से देखिए एक फंदा हमने सीधा बुना और एक फंदा उल्टा। अब देखिए जो फ्रंट साइड की तरफ से जो पैटर्न वाला फंदा है ये बैक साइड से सीधा आएगा, तो धागा पीछे करेंगे, दो फंदे सीधे, एक दो, फिर धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा। अब देखिए ये फ्रंट साइड की तरफ से जिस फंदे में पैटर्न है ये फंदा हमारा बैक साइड से सीधा आएगा। तो देखिए एक, अब नेक्स्ट फंदा भी सीधा आएगा, दो, दो फंदे सीधे, एक फंदा उल्टा, दो फंदे सीधे, एक फंदा उल्टा, दो फंदे सीधे आएंगे, एक फंदा उल्टा आ जाएगा, लास्ट का फंदा उल्टा। तो देखिए रॉन्ग साइड से पैटर्न की सिक्स रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए सेवन्थ रो, पहला फंदा उतारेंगे। अब नेक्स्ट फंदे को हमने सीधा बुनना है और डबल रोल करके बुनना है इस तरीके से। देखिए फिर धागा अपनी साइड, दो फंदे उल्टे, फिर नेक्स्ट फंदा सीधा आ जाएगा, इसको हम डबल रोल करके बुनेंगे, फिर धागा अपनी साइड, दो फंदे उल्टे, फिर धागा पीछे, एक फंदा सीधा आएगा और इसको हम डबल रोल करके बुनेंगे। फिर देखिए दो फंदे उल्टे, एक फंदा सीधा, सीधे फंदे को हमने डबल रोल करके बुनना है, फिर दो फंदे उल्टे, फिर सीधे फंदे को हम डबल रोल करके बुनेंगे, फिर लास्ट में एक फंदा उल्टा और लास्ट का फंदा सीधा। तो देखिए ये हमारी पैटर्न की सेवन्थ रो कंप्लीट हो गई। रॉन्ग साइड से देखिए एट्थ रो, पहला फंदा उतारेंगे, धागा पीछे, एक फंदा सीधा, धागा अपनी साइड, एक फंदा हम बिना बुने उतारेंगे जो डबल रोल वाला है, फिर धागा पीछे, दो फंदे सीधे, धागा अपनी साइड, एक फंदा हम बिना बुने उतारेंगे, फिर धागा पीछे, दो फंदे सीधे, धागा अपनी साइड, एक फंदा सीधा। डबल रोल वाले फंदे को हमने सिंगल करना है और इसको हमने बिना बुने ही उतार लेना है। फिर दो फंदे सीधे, एक फंदा बिना बुने उतारेंगे, फिर दो फंदे सीधे, धागा अपनी साइड, एक फंदा हम बिना बुने ही उतार लेंगे और लास्ट का फंदा हम उल्टा बुन लेंगे इस तरीके से। तो देखिए ये रॉन्ग साइड से हमारी पैटर्न की एट्थ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए नाइन्थ रो, पहला फंदा उतारेंगे। अब देखिए सीधे फंदे को हम सीधा बुनेंगे, उल्टे फंदे को हम उल्टा बुनेंगे, एक फंदा सीधा, दो फंदे उल्टे, फिर एक फंदा सीधा, दो फंदे उल्टे, फिर धागा पीछे, एक फंदा सीधा, दो फंदे उल्टे, एक फंदा सीधा, लास्ट में एक फंदा उल्टा आ जाएगा और लास्ट वाला फंदा सीधा आ जाएगा। तो देखिए ये नाइन्थ रो कंप्लीट हो गई। रॉन्ग साइड से टेंथ रो, पहला फंदा उतारेंगे, धागा पीछे, एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, फिर दो फंदे सीधे, एक फंदा उल्टा, फिर दो फंदे सीधे, एक फंदा उल्टा, फिर दो फंदे सीधे, एक फंदा उल्टा, दो फंदे सीधे, एक फंदा उल्टा, लास्ट का फंदा भी उल्टा आ जाएगा। तो देखिए टेंथ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए इलेवेंथ रो, पहला फंदा उतारेंगे। अब देखिए जो नेक्स्ट हमारा सीधा फंदा है इसमें देखिए फर्स्ट होल छोड़ेंगे, सेकंड होल में सिलाई डालेंगे, एक फंदा बनाएंगे, इस फंदे को हम लेफ्ट नीडल में शिफ्ट करेंगे। फिर देखिए इन दोनों को एक साथ बुनेंगे, दो का एक करेंगे, धागा अपनी साइड, दो फंदे उल्टे, धागा पीछे। अब देखिए सीधे फंदे में पैटर्न आएगा, तो फर्स्ट होल छोड़ेंगे, सेकंड होल में सिलाई डालेंगे और एक फंदा बनाएंगे। अब इन दोनों फंदों को एक साथ बुनेंगे, दो का एक करेंगे, फिर दो फंदे उल्टे, सीधे फंदे में पैटर्न आएगा, सेकंड होल में सिलाई डालेंगे, एक फंदा बनाएंगे, फिर इन दोनों को एक साथ बुनेंगे, दो फंदे उल्टे, फिर देखिए सेकंड होल में सिलाई डालेंगे, एक फंदा बनाएंगे, फिर दो फंदे एक साथ, दो का एक करेंगे, दो फंदे उल्टे। फिर देखिए नेक्स्ट फर्स्ट होल छोड़ेंगे, सेकंड होल में सिलाई डालेंगे, एक फंदा बनाएंगे, फिर इन दोनों को एक साथ बुनेंगे, दो का एक कर लेंगे। लास्ट में एक फंदा उल्टा और एक फंदा सीधा आ जाएगा। तो देखिए ये फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की इलेवेंथ रो कंप्लीट हो गई। ये देखिए रॉन्ग साइड से देखिए ट्वेल्थ रो। पहला फंदा उतारेंगे, धागा पीछे कर लेंगे, दो फंदे सीधे, एक दो, दो फंदे सीधे, धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा, फिर धागा पीछे, दो फंदे सीधे, धागा अपनी साइड, एक फंदा उल्टा, फिर धागा पीछे, दो फंदे सीधे, एक फंदा उल्टा, फिर धागा पीछे, दो फंदे सीधे बुनेंगे, एक फंदा उल्टा, फिर धागा पीछे कर लेंगे, दो फंदे सीधे आ जाएंगे, फिर धागा अपनी साइड, लास्ट का फंदा उल्टा। तो देखिए रॉन्ग साइड से हमारी पैटर्न की ट्वेल्थ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से थर्टीन रो। अब थर्टीन रो में हमारा पैटर्न रिपीट होगा। थर्टीन रो को हमने पैटर्न की फर्स्ट रो की तरह बुनते हुए कंप्लीट करना है। अब हमने इन्हीं बारह सिलाइयों के पैटर्न को बार-बार रिपीट करते जाना है और बन के देखिए हमारा पैटर्न कुछ इस तरह से आ जाएगा। ये देखिए बहुत ही सुंदर, बहुत ही आसान पैटर्न है। आप इसे ऑल प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको हमारा video पसंद आया हो तो कृपया लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और आप हमारे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.